नमस्ते दोस्तों, आज सुनिए प्रवासी भारतीय लेखिका डॉक्टर पुष्पा सक्सेना जी की लिखी हुई कहानी विकल्प नहीं कोई। पुष्पा सक्सेना जी की कहानियाँ सरल, सहज और पारिवारिक पृष्ठभूमि पर होती हैं। प्रस्तुत है उनकी लिखी कहानी विकल्प नहीं कोई। बम्बई से गोवा जाने वाले शिप का अंतिम सायरन बज चुका था। लंगर उठा। शिप के चलते ही हर्ष ध्वनि के साथ tata bye, best of luck, happy journey गूंज उठे। नीचे डेक पर दरी चादर बिछाए लोग अपेक्षाकृत प्रकृतस्थ से दिख रहे थे। केबिन में मनीष सामान सहेजने, उसे व्यवस्थित करने में व्यस्त थे। नन्हा राहुल उनका सहयोगी बना सहायता कर रहा था। रेलिंग पर टिकी सौम्या दूर तक फैले निस्सीम सागर को देखती कहीं खो चुकी थी। शिप से टकराती लहरें मानो उसके सीने पर सिर पटक पटक कर हाहाकार कर रही थीं। समानांतर पश्चिमी घाट की पहाड़ियों से जुड़े अरब सागर के साथ दस वर्षों पूर्व की सागर यात्रा सजीव हो उठी थी। सुनो, तुम्हारा वो छोटा ब्रीफकेस कहाँ है? मनीष की आवाज़ पर चौंक कर सिर उठाती सौम्या की खोई सी दृष्टि देख मनीष खींच उठे थे। क्या बात है, are you okay? I hate the writer in you. न जाने कहाँ खो जाती हो। शायद कहानी का कोई प्लॉट मिल गया है। स्वर में व्यंग घुल गया था। केबिन में प्रवेश करते ही कोने में रखे ब्रीफकेस पर सौम्या की दृष्टि पड़ गई थी। ब्रीफकेस सहित मनीष ने आश्वस्ति की सांस ली। राहुल के सिर पर हाथ धर पीठ थपथपाते मनीष ने अपने नन्हे सहयोगी के प्रति कृतज्ञता भी व्यक्त कर दी। चलो चाय पीकर आते हैं। इस यात्रा ने तो शुरू में ही बोर कर दिया। पूरे दो घंटे लेट हो गए। अच्छा होता बाई रोड चले जाते, पर राहुल मास्टर को तो पानी के जहाज़ में जाने की जिद थी ना। मनीष मुस्कुरा दिए। चारों ओर बिखरी खुशी और उमंग में मनीष का परिचित चेहरा भी उस भीड़ का अंग बन सौम्या को नितांत अपरिचित लग रहा था। नहीं नहीं, मेरा तो जी मितला रहा है। I think I am getting sea sick. तुम तो जानते ही हो। हाँ हाँ, सब जानता हूँ। चलो राहुल, हम चलें। तुम्हारी माँ एंजॉय करना चाहती ही कहाँ है। मनीष का स्वर नाराज था। उमड़ रहे आंसुओं को जबरन रोक केबिन के पलंग पर सौम्या कटे पेड़ से गिर गई थी। क्या मनीष सचमुच भूल गए थे? इसी शिप पर तो कभी सौम्या ने अपना सर्वस्व खो दिया था। उन दस वर्षों का अंतराल क्यों बस पंद्रह दिनों का लग रहा था? इतने वर्षों के अंतर में बंदी वो दस वर्ष पूर्व की घटना क्यों इस शिप पर उस पर हावी हो उठी थी? तब की सौम्या किस उमंग से लंदन जाने को आतुर थी? आशु को गोद में लिए जैसे ही जहाज पर चढ़ने लगी थी, अचानक पीछे से आशु को खींच खिलखिलाते रोहित ने उसे कितना चौंका दिया था। ये तुम्हारा काम नहीं है सौम्या, अजी अपनी बेटी लादने को ये खच्चर ही ठीक है। हाँ, जरा अपनी साड़ी का पल्ला संभाल के रखना, कहीं लोगों की नज़र न लग जाए।
ओ रोहित, सौम्या लजा उठी थी। साड़ी पर दृष्टि डाल के देखा था, लाल कांजीवरम की साड़ी सास जी ने ज़बरदस्ती पहना दी थी। उनकी लाडली इकलौती पुत्रवधू विदेश जो जा रही थी। सच, उस साड़ी को नन्ही आशु के साथ संभाल पाना कितना कठिन था। पर माँ की जिद के आगे रोहित को भी चुप रहना पड़ा, वरना उन्हें तो बस सौम्या के सूती पाड़ वाली साड़ियाँ ही प्रिय थीं। रोहित आशु को गोद में लिए कितने उल्लसित और गर्वित थे। मात्र आठ मास की आशु को लंदन ले जाने का साहस सौम्या में कहाँ था, पर रोहित ही थे कि अड़ गए कि बेटी साथ ही जाएगी। तीन साल बाहर रहूँगा तो आकर पापा से बेटी का नया परिचय कराना होगा। वैसे भी मैडम मम्मी, आप अकेले क्या करेंगी? मैं व्यस्त रहूँगा अपनी पढ़ाई में, ये गुड़िया ही आपका मन बहलाएगी। रोहित जोर से हंस दिए थे। सच, रोहित आशु के प्यार में दीवाने बने रहते थे। सोते में करवट बदलते हुए कुनमुनाती आशु की तुरंत उठ नब्ज देखने लगते थे। सौम्या उनकी उतावली पर मुस्कुरा देती थी। डॉक्टर हो ना, घर में भी पेशेंट ही खोजते हो। छः फीट के रोहित के हृदय में छः वर्ष के कोमल शिशु का हृदय था। बात बात में उन्मुक्त निश्चल हास्य से गंभीर बात भी कभी रोहित हंसी में उड़ा देते थे। कई बार रोहित की इस बात पर सौम्या नाराज भी उठती थी। भगवान के लिए कभी तो सीरियस हो जाया करें, हर बात मजाक में ही ले लेते हैं। सास जी को सौम्या माँ ही कहती थी, वही कहती थी, रोहित तो बचपन से ही ऐसा रहा है बहू, तेरे ससुर जी के न रहने पर इसने मुझे एक दिन भी रोने नहीं दिया था। पुत्र स्नेह से माँ का मुख चमक उठता था। घर में अपार धन संपत्ति के एकमात्र स्वामी रोहित ने कभी किसी से ऊंचे स्वर में बात नहीं की थी। पिता की अंतिम इच्छा रोहित को डॉक्टर बनाकर हार्ट सर्जन के रूप में देखने की थी। रोहित पिता की इच्छा उनके जीते जी पूर्ण न कर सके, इसका रोहित को दुख रह गया था। रोहित के साथ सौम्या इंद्राणी सी सजती थी। रंगीन कल्पना के सपने देखती सौम्या को रोहित अचानक जैसे नींद से जगा देते थे। सौम्या की खींच पर तुरंत कोई बहाना उन्हें मिल जाता था। सौम्या, मैं सोच रहा था अपनी आशु को डॉक्टर नहीं बनाएंगे, बस वो तुम्हारी जैसी बनेगी। बस इतनी सी बात कहने के लिए मुझे डिस्टर्ब किया था। जानते नहीं इतना अच्छा कहानी का प्लॉट मिला था। वाह, अपनी बिटिया के भविष्य निर्माण से भी अच्छा क्या कोई काम हो सकता है देवी जी? भविष्य निर्माण क्या इसी पल करना है और फिर ये डॉक्टर क्यों नहीं बनेगी? सौम्या कौतूहल से पूछ बैठती। सोचता हूँ ये डॉक्टर नहीं, डॉक्टर की पत्नी बन अपनी मंद मंद मुस्कान से उसका इलाज करेगी, यानी अपनी मम्मी की प्रतिछाया बनकर रहे, वही ठीक रहेगा ना? शैतान मुस्कान रोहित के अधरों पर तैर जाती थी। हार्ट सर्जरी में विशेषज्ञ रोहित को जब तीन वर्ष के लिए लंदन के एक अस्पताल से आमंत्रित किया गया तो रोहित पुलक उठे थे। माँ के मुख पर अचानक छा गया विषाद देख उन्हें अपना निर्णय बदलने में देर नहीं लगी थी। नहीं माँ, मैं विदेश नहीं जाऊंगा, पापा का स्वप्न यहीं इसी शहर में साकार करूंगा। रोहित ने प्यार से माँ का कंधा पकड़ उन्हें सांत्वना देनी चाहिए थी। छी, पागल हो गया है क्या?
ऐसे अवसर भला क्या बार बार मिलते हैं? तू बड़ा सर्जन बनकर आएगा तो कितनी खुशी होगी उनकी आत्मा को। अपने विषाद को माँ ने एक पल में पहुँच डाला था। फिर माँ ने ही जिद की थी सौम्या को साथ भेजने की। सौम्या और आशु को साथ ले जाते रोहित माँ को अकेला छोड़ते अपराधी सा महसूस कर रहे थे। रोहित का संकोच देख माँ ने मीठी झिड़की दी थी। ना बाबा, तुम्हारे बीच में इन दोनों का बंधन कहाँ पालूंगी? अकेली जान ठहरी, जहाँ जी चाह चली जाऊंगी। अपनी गृहस्थी अब तू ही देख। कृतज्ञतापूर्ण दृष्टि से रोहित माँ को ताकते रह गए थे। अकेले में सौम्या से कहा था, देखा सौम्या, ये मेरी माँ है, मेरे मन को किस आसानी से पढ़ लेती हैं। पिताजी के ना रहने पर मैं ही उनका सहारा हूँ। आज किस आसानी से उन्होंने मुझे मोहमुक्त कर दिया ना। पानी के जहाज़ से यात्रा का प्रस्ताव रोहित का था। पूरे एक महीने का समय है, लहरों पर पंद्रह दिन तारों की छाँव में एक अनुभव होगा सौम्या। रोहित ने सचमुच सौम्या के स्वप्न साकार कर दिए थे। डेक पर खड़े दोनों लहरें गिरने का कंपटीशन करते, अचानक जोर से हंस पड़ते थे। अचानक हंसी से आसपास के लोग किस कदर चौंक उठते थे। पर उन दोनों के संसार में किसी और के लिए स्थान ही कहाँ था। रात में तारों की छाँव में भविष्य के सपने बुनना, आशू का नन्हा मुंह चूम उसे सोते से जगा देना रोहित को कितना अच्छा लगता था। स्वामी, लगता है अब मैं ही कहानीकार बनता जा रहा हूँ। जी चाहता है इस यात्रा का कभी अंत ना हो। इन तारों की छाँव में अनंत निद्रा में सो जाने का मन करता है ना? क्यों नहीं? आशू के साथ पूरे दिन रहना पड़े तो पता लगेगा जनाब। मेरी कहानी तो बस यही बन गई है। जब रोना शुरू करती है तो चुपने का नाम ही नहीं लेती है। तुम इस मामले में अनाड़ी हो सौम्या, देखा नहीं मेरी गोद में आती चुप हो जाती है मेरी बेटी। वो भी जानती है उसे कौन ज़्यादा प्यार करता है। क्यों, ठीक कहा ना बिटिया? आशू का लाड़ करते रोहित उसे चिढ़ाते जाते थे। शिप के स्वेज नहर में प्रवेश करते ही रोहित उत्साहित हो उठे थे। कुछ ही घंटों में हम भूमध्य सागर में होंगे सौम्या। ग्रीस, इटली सबको छूते चलेंगे। लौटते समय कम से कम चार दिन रोम में रुकेंगे। रोम में क्यों, पेरिस में क्यों नहीं? सौम्या को पेरिस के रात्रि जीवन में अधिक आकर्षण था। क्यों भाई, क्या इरादे हैं? कहीं मॉडलिंग का इरादा तो नहीं है? वहाँ इंडियन मॉडल्स बहुत डिमांड में हैं। आप पर तो हज़ारों फ्रेंच मर मिटेंगे जनाब। रोहित सौम्या को चढ़ाने के मूड में आ गए थे। एनी ऑब्जेक्शन? सौम्या ने तिरछी दृष्टि से रोहित को उत्तर दिया था। क्यों नहीं, आप पर कोई नज़र डाले भला सह सकूंगा मैं? हाथ लगाने की बात कोई सोच कर तो देखे, कच्चा खा जाऊंगा उसे। रोहित प्यार से मुस्कुरा दिए थे। माँ को लिख दूंगी, यूरोप की धरती पर पांव धरने के पहले उनका शाकाहारी बेटा नरभक्षी बनने की तैयारी कर रहा है। वो अपने बेटे को जानती हैं सौम्या। माँ के प्रति अनन्य विश्वास रोहित का गौरव था।
उस पल डेस्क से हटकर सौम्या केबिन में आई थी। आशु को फीडिंग बोतल दे सौम्या अधलेटी किसी पत्रिका के पृष्ठ पलटने लगी थी। थोड़ी दूर पर रोहित इजी चेयर में बैठे कोई मैप ध्यान से देख रहे थे। अचानक रोहित की आवाज़ पर सौम्या चौंक उठी थी। Saumi, call the doctor. Saumya सिर नीचा किए मुस्कुराती रही थी। ये रोहित का प्रिय परिहास था। सौम्या का हाथ सीने पर रख रोहित हमेशा कहा करते थे, लुक I am dying, अपने प्यार की दवा दे के इस मरीज को बचा लो सौमी। कुछ ही क्षणों बाद अजीब सा अस्फुट क्रंदन सुन सौम्या ने रोहित की ओर दृष्टि डाली थी। मुस्कान अधर पर जम गई। क्या वो एक्टिंग थी? नृत्य की पीड़ा से मुख काला पड़ा जा रहा था। सौम्या ने झटके से उठकर रोहित को थामना चाहा था, पर रोहित अस्फुट स्वर में बुदबुदा भर सके थे, डॉक्टर। स्वर में मानो प्राण बंधे आ रहे थे। और फिर रोहित के प्राणों से प्रिय हाथों को झटके से छुड़ा सौम्या पागल सी केबिन के बाहर भागी थी। किसी केबिन के खुले द्वार में प्रवेश कर रो पड़ी थी। मेरे हस्बैंड को कुछ हो रहा है, he is very sick, please call the doctor. एक व्यक्ति को तत्परता से उठता देख सौम्या वहीं गिर मूर्छित हो गई थी। आंखें खोलते ही सब कुछ भयावह सपना सा लगा था। अपरिचित केबिन में पूर्ण स्तब्धता थी। नर्स के प्रवेश करते ही वो यथार्थ में लौट आई थी। कैसे है मेरे पति सिस्टर? स्वर की व्यग्रता पर नर्स ने उदास दृष्टि से सौम्या को ताक कर कुछ नहीं कहा था। सौम्या व्याकुल हो उठी थी। सिस्टर प्लीज़ सच बताइए कैसे हैं रोहित? उन्हें आप अकेला क्यों छोड़ आई हैं और मेरी बेबी? शांत सधे स्वर में नर्स ने कहा था, मिसेज रोहित हमें दुख है, डॉक्टर रोहित अब नहीं हैं। उन्हें बहुत मैसिव हार्ट अटैक हुआ था डॉक्टर के पहुंचने के पूर्व ही। नहीं नहीं, ये सच नहीं है, वो मुझे अकेला छोड़कर नहीं जा सकते। कहाँ है रोहित? मैं जाऊंगी उनके पास। उनकी बॉडी केबिन में सील कर दी गई है मैडम। शांत निर्वाक सौम्या नर्स को फटी फटी आंखों से ताकती रह गई थी। इतने बड़े भूमध्य सागर के वक्ष पर रोहित उसे कितना असहाय छोड़ गए थे। कैप्टन, डॉक्टर और कुछ एक भारतीय उसके पास संवेदना के लिए आ खड़े हुए थे। नर्स तब तक नन्ही आशु को स्तब्ध बैठी सौम्या की गोद में डाल गई थी। रोहित के आकस्मिक निधन पर शोक प्रकट करते कैप्टन ने अत्यंत शालीनता के साथ रोहित के शरीर को जल समाधि देने की सौम्या से अनुमति मांगी थी। शिप में मृतक शरीर रखने के स्थान पर जल समाधि देना उन्हें अधिक उपयुक्त लगा था। कैप्टन की बात ने सौम्या को चैतन्य कर दिया था। नहीं नहीं, जितना भी पैसा चाहिए ले लीजिए, मैं उनका संस्कार विधिवत कराऊंगी। पर यह शिप तो अब रोम में रुकेगा, वहाँ की व्यवस्था? कैप्टन की बात काट सौम्या ने कहा था, रोम के भारतीय राजदूत से संपर्क कीजिए, वे हमारे परिचित हैं, मैं रोहित को यूं नहीं छोड़ सकती। सौम्या के नयनों से टप टप आंसू झर रहे थे।
अपने केबिन को सील लगा देख सौम्या के प्रश्नवाचक दृष्टि के उत्तर में कैप्टन ने बताया था कि उनका सामान दूसरे केबिन में शिफ्ट कर दिया गया था। एक ब्लैंक चेक पर साइन कर सौम्या ने कैप्टन को थमाना चाहा तो वो पीछे हट गया था। हम रोम के एम्बेसडर से संपर्क करेंगे, आप परेशान न हो madam, we will do our best. हमें इस घटना का हार्दिक दुख है। बहुत चाहकर भी सौम्या केबिन में रोहित के निश्चल शरीर को देखने न जा सकी थी। उस जीवंत रोहित के स्थान पर उसके शांत स्वरूप की कल्पना भी असंभव थी। कितनी दूर चले गए थे रोहित? आवाज़ देखकर सौम्या उसे बुला नहीं सकती थी। कितनी बार सौम्या रोहित की तेज चाल पर झुंझला उठती थी। ये क्या दौड़ लगाते हैं आप? आगे से कभी साथ आई तो सौम्या नाम नहीं मेरा। सौम्या के मुख पर आई लालिमा और पसीने की नन्ही बूंदों को मुग्ध ताकते रोहित हंस पड़ते थे। ठीक है, आप कार में आया करें, ये बंदा कार के पीछे दौड़ा करेगा। उस दिन रोहित को पुकार सौम्या पूछ भी नहीं सकी थी। मुझे यूं अकेला छोड़ तुम इतनी दूर क्यों चले गए रोहित? तुमने तो हमेशा साथ देने का वादा किया था ना। कभी कभी एक आकुल शंका सौम्या को आज भी सहमा देती है। कहीं उससे मिलने को रोहित कुछ एक क्षणों को उस अकेले केबिन में वापस तो नहीं आए थे। झरझर झरझरते आंसू और जलती चिता की साक्षी बनी सौम्या रोम में खड़ी थी, जहां वापसी के समय रोहित कम से कम चार दिन रुकना चाहते थे। चार दिन सचमुच रोम में रुकना पड़ा था, औपचारिकताएं जो पूर्ण करनी थी। राजदूत ने उसे बेटी सा स्नेह दे सांत्वना दी थी। रोहित को रोम में अंतिम यात्रा की विदाई दे छोटे से डिब्बे में उनके अवशेषों के साथ सौम्या प्लेन में बैठी थी। आशु के रोते ही रोहित याद आ गए थे। छोड़िए मैडम, मेरी बेटी मैं ही रखूंगा अपने कंधे पर। क्या नन्ही आशु को भी पिता की सबल भुजाएं याद आ रही थीं? सौम्या के नयन भर आए थे। कहाँ गए रोहित? हर पल अपनी बिटिया छीन लेते थे। क्या उसका रुदन सुन तुम्हारे भस्मावशेष व्याकुल नहीं हो उठेंगे? भारत की धरती पर लैंड करते ही सौम्या का हृदय धड़क उठा था। कैसे सामना कर सकेगी रोहित की ममतामयी माँ का? एयरपोर्ट पर माँ उसे लेने आई थी। श्वेत परिधान माँ की करुणा उजागर कर रहा था। आंखें न जाने कब से सोई नहीं थीं। माँ के सीने से लग सौम्या जोर से रो पड़ी थी। सांत्वना का हाथ सौम्या की पीठ पर धरती माँ फूट पड़ी थी। छह फीट के बेटे के साथ गई थी सौमी, उसे छह इंच डिब्बे में वापस लाई है बहू। गीली आंखों के साथ सौम्या उस सूने घर में पहुंची थी, जहां जीवन का कोई अंश बस आशु के रुदन में ही बचा था। जिस घर के आंगन में रोहित कभी घुटने चले थे, वहां आशु का पालना पड़ गया था। माँ ने साहस से काम लिया था। अपने को सहेज माँ आशु पर अपने प्यार का सागर उड़ेलती थी। आशु को दुलारते माँ हमेशा यही कहती, एकदम अपने पापा पर गई है, वो भी बचपन में ऐसे ही मेरे सीने में सिर छिपाकर सोता था। अपने स्नेह विगलित स्वर को माँ झूठी मुस्कान का आवरण चढ़ा सौम्या को नहीं अपने को झुठलाती थी। सौम्या का अकेलापन माँ की चिंता का विषय था। जिद करके उन्होंने सौम्या को पीएचडी के लिए राजी किया था।
तेरे ससुर जी की हार्दिक इच्छा थी उनकी बहू उच्च शिक्षिता हो। तूने एमए फर्स्ट डिवीज़न पाई है स्वामी, उसे यूं न व्यर्थ कर बेटी। रोहित के न रहने के बाद माँ ने उसे बेटी ही कहकर संबोधित किया था। घर में संपत्ति का अभाव न था। जो अभाव था वो कभी पूरा हो नहीं सकता था। उस विशाल भवन के कण कण में रोहित का अस्तित्व था। यूनिवर्सिटी पहुंचाने में माँ स्वयं साथ गई थी। कार से उतरती सौम्या के सिर पर हाथ धर धीमे से कहा था, आज से तू एक नए जीवन में पदार्पण कर रही है बेटी, भगवान तेरा भविष्य उज्जवल करें। उसके बाद सब कुछ कितनी जल्दी घटित हो गया था। एक ही पुस्तक को खोजते हुए मनीष से टकरा गई थी। मनीष सौम्या के विषय के प्राध्यापक थे। समाजशास्त्र विभाग में उनकी विद्वता की धाक थी। आपको इसके पहले कभी नहीं देखा? आप यहाँ नहीं आई हैं मिस? जी, मैंने बनारस यूनिवर्सिटी से एमए किया था, यहाँ पीएचडी ज्वाइन की है। जाहिर है आपके गाइड डॉक्टर रजत रॉय हैं। आपने कैसे जाना? सौम्या के स्वर में विस्मय था। अजी आप जैसी जहीन लड़कियों को डॉक्टर रॉय भला कभी हम जैसों के लिए छोड़ेंगे? मैं जहीन हूँ? ये तो सच नहीं। सौम्या के गंभीर मुख पर मंद स्मित तैर आया था। हो जाए शर्त पर हारने पर क्या देंगी? ये किताब जिसे हम दोनों खोज रहे हैं, मिल जाने पर आपके लिए छोड़ दूंगी। सौम्या के उत्तर पर मनीष ठटाकर हंस दिया था। जितना सोचा था आप तो उससे भी ज़्यादा इंटेलिजेंट निकली। हाँ, क्या नाम बताया था आपने अपना? सौम्या, मिसेस सौम्या कुमार। सौम्या फिर गंभीर हो उठी थी। ओह, I am sorry, असल में आपका चेहरा धोखा दे गया। देखकर ही शायद कोई आपको मेरिट समझे। मनीष जैसे कहीं निरुत्साहित सा हो उठा था। इसमें आप अपने को अपराधी ना समझें। अच्छा तो चलूं? सौम्या की शांत दृष्टि उठी थी। आपसे मिलना मेरा सौभाग्य रहा मिसेस कुमार। मिस्टर कुमार कहाँ काम करते हैं? चलते चलते मनीष अनजाने ही सौम्या का मन दुखा गया था। He is no more. Saumya का कंठ अवरुद्ध हो उठा था। Oh my God, something wrong with me. ऐसा लगता है आपका मन दुखाने के लिए ही आज आपसे मिला था। मुझे क्षमा कर सकेंगी सौम्या जी? मैं सचमुच दुखी हूँ। जिसने कोई गलती ही नहीं की उसे किस बात की क्षमा करूँ मिस्टर? मनीष सहाय, आपके विभाग में ही हूँ, कभी किसी काम आ सकूँ अपना सौभाग्य मानूंगा। धन्यवाद। संक्षिप्त उत्तर दे सौम्या चल दी थी। सौम्या का मौन मनीष को छू गया था। विभाग या लाइब्रेरी में अक्सर ही मनीष मिल जाते थे। सौम्या उनकी सहृदयता से प्रभावित थी। सौम्या को गंभीरता के कवच से बाहर मनीष खींच ही लाते थे। सौम्या जी, ये जो गंभीरता का मुखौटा आपने ओढ़ रखा है इसे डॉक्टर राय के लिए छोड़ दें। यहाँ तो बस हम दो ही हैं, आप हंसती हुई ही अच्छी लगती हैं।
डॉक्टर राय को गंभीर अच्छी लगती हूँ? अनजाने ही सौम्या पूछ बैठी थी। अरे आप तो हर तरह से अच्छी लगती हैं, पर हंसते समय आपके डिम्पल्स बहुत प्यारे लगते हैं। चाह कर भी सौम्या मनीष को उस तरह की बात ना करने को नहीं कह सकी थी। कभी कभी मनीष के साथ रोहित इस कदर उभर आते थे कि सौम्या डर कर होंठ सी लेती थी, कहीं मनीष को वो रोहित ना पुकार बैठे। एक दिन मनीष बातें करते अचानक भावुक हो उठे थे। सौम्या जी, रोहित का स्थान तो नहीं ले सकता, पर क्या आजीवन आपका अकेलापन काटने के लिए आपका साथ नहीं दे सकता? सौम्या का विवर्ण मुख देखते ही मनीष फिर बोले थे, आशु को एक पिता के संरक्षण की आवश्यकता है सौम्या, मेरे प्रस्ताव पर शांति से विचार कर देखना, मैं प्रतीक्षा करूंगा। उस रात सौम्या सो नहीं सकी थी। रोहित और मनीष ने पूरी रात उसे जगाए रखा था। सुबह उसके उदास मुख और सूजी आंखों पर माँ की दृष्टि गई थी। क्या बात है सौमी, रात ठीक से नींद नहीं आई बेटी? माँ के स्नेहसिक्त स्वर पर सौम्या फूट पड़ी थी। रोते रोते सौम्या सब बता गई थी। माँ का स्नेहपूर्ण हाथ उसकी पीठ पर सांत्वना दे रहा था। सब कह चुकने के बाद सौम्या ने माँ की मुख पर दृष्टि डाली थी। हमेशा की तरह माँ का मुख शांतिपूर्ण था। अपने अंतर की आंधी को मुख पर उन्होंने आने ही कब दिया था। सचमुच वो रोहित की माँ थी। धीमे से माँ ने कहा था, मनीष ठीक ही तो कहता है बेटी, जीवन यात्रा के किस पल तेरा साथ छोड़ जाऊंगी, यही भय मुझे सोने नहीं देता। तुझे अकेले छोड़ मैं सुख से इस संसार से विदा भी न ले सकूंगी। समय सब सहन करने की शक्ति दे देता है बेटी। उसके बाद माँ ने सौम्या से कुछ नहीं पूछा था। घर में ही कुछ निकट आत्मियों के समक्ष माँ ने सौम्या का स्वयं कन्यादान किया था। विदा के समय माँ के कंधे पर सिर रखकर रोती सौम्या को यही लग रहा था अपने मायके से ही विदा ले रही है। अपने रोहित की प्रिया को मनीष को सौंपते कैसा लगा होगा माँ को। मनीष ने एक सप्ताह का अवकाश ले ऊटी जाने का प्रोग्राम बनाया था। आशु माँ के पास रही थी। मनीष के साथ उनके नए घर में जाते समय अपने सामान के साथ जब सौम्या आशु का सामान भी सहेजने लगी तो माँ अस्थिर हो उठी थी। सौमी क्या आशु को साथ ले जाएगी? हाँ माँ, पर बीच बीच में यह आपके पास भी आती रहेगी, मैं स्वयं छोड़ जाया करूँगी। नहीं सौमी, इसे ना ले जा, मेरे रोहित की यही तो अंतिम निशानी है, मेरा संबल है। माँ असहज हो उठी थी। मनीष ने समझाना चाहा था, ठीक ही तो है सौम्या, आशु को यहाँ माँ के पास ही रहने दो, तुम्हारा जब मन चाहे उसे आकर देख जाना। सौम्या के मुख के भावों को पढ़ते ही माँ उसके अंतर की बात जान गई थी। अंदर से आशु की उंगली पकड़ माँ उसे बाहर ले आई थी। जा गुड़िया, अपने मम्मी पापा का कहा मानना, दादी का ढेर सा आशीर्वाद। आशु का माथा चूम माँ तुरंत अंदर चली गई थी। माँ के नम नयन देखकर भी मातृत्व से पराजित सौम्या माँ की वेदना नकार गई थी। आशु को गोद में लिए सौम्या जब बाहर आई तो मन में कहीं गड़ने लगा था। मनीष ने आशु को गोद में लेने का तनिक भी आग्रह नहीं किया। रोहित के साथ तो वो आशु को गोद में लेने को भी तरस जाती थी।
नए घर में आशु एडजस्ट नहीं कर पा रही थी। दादी की स्नेहिल छाया में पली आशु मुरझाने लगी थी। बात बात में खींचती रोती आशु कभी कभी समस्या उत्पन्न कर देती थी। मनीष ने एक दो बार दबी जबान में सौम्या को समझाना चाहा था। आशु को माँ के पास छोड़ना ही ठीक होगा सौम्या, माँ कितनी अकेली पड़ गई हैं। सौम्या को मनीष का प्रस्ताव असहज प्रतीत होता। कभी कभी रात में आशु के लगातार रोने पर मनीष खींच उठते थे। अपना तकिया उठाकर ड्राइंग रूम के सोफे पर जा सोते थे। कभी सौम्या को महसूस होता अपने दोनों के बीच मनीष को आशु की उपस्थिति अनाधिकार चेष्टा सी लगती थी। कभी तो सचमुच मनीष आशु की जिद पर बुरी तरह झुंझला उठते थे। उस समय कल्पना में रोहित का उदास मुख सौम्या को आहत कर जाता था। नन्ही आशु मनीष के झुंझलाने पर सौम्या से चिपक सहम जाती थी। राहुल के जन्म के बाद मनीष आशु को भूल ही गए थे। राहुल को गोद में उठाए मनीष को टुकुर टुकुर ताकती आशु को देख सौम्या का रोने को जी चाहता था। सुनो, इसे भी कभी कभी गोद में ले लिया करो, साथ बैठकर प्यार कर लिया करो। मैंने कभी झिड़का तो गांठ बांध लेती है, कभी उसकी आंखों में देखो तो पता लगे कितनी नफरत है उसे मुझसे। छी, कैसी बातें करते हो, बच्ची है भला वो। छोड़ो सौम्या, उसे प्यार करने को तुम अकेली ही काफ़ी हो। कभी तो लगता है उसके कारण राहुल पर भी तुम उतना प्यार नहीं दे पाती। सौम्या के उत्तर की प्रतीक्षा किए बिना मनीष चले गए थे। उस दिन के बाद सौम्या आशु को प्यार करते सतर्क सी रहती थी, कहीं मनीष कुछ फिर ना कह दें। डबडबाई आंखों से जब कभी आशु मनीष द्वारा किए अन्याय की शिकायत लेकर आई तो सौम्या क्या प्रतिकार कर सकी थी। सिसकती आशु को सीने से लगाने का साहस भी मनीष के सामने सौम्या खो चुकी थी। आशु के प्रति प्यार में मनीष की कृपणता के आगे रोहित के प्यार का सागर सौम्या की खिल्ली उड़ाने लगता था। अंततः सीने पर पत्थर रख आशु को उसकी दादी के पास छोड़ने गई थी। माँ, संभालो अपनी थाती, मैं हार गई। छी, इस तरह मन छोटा नहीं करते स्वामी। जीवन की थकी सांस में किस बंधन में डाल रही है मुझे, कैसे संभाल सकूंगी इसे। माँ का स्वर थका हुआ था। माँ, मैंने सोचा था मनीष से आशु को पिता सा प्यार मिलेगा, पर यहीं तो तू गलती कर गई स्वामी। पिता का प्यार कहती तो बात समझ में आती, पिता सा प्यार, भला इस शब्द का क्या अर्थ, ये तो अर्थहीन हुआ ना। जी माँ। सौम्या समझ नहीं सकी थी। कोई किसी का विकल्प बनकर स्वीकारा जाए तो उससे विकल्प की ही आशा रखनी चाहिए ना स्वामी। मैंने किसे विकल्प रूप में स्वीकारा माँ? क्यों? मनीष को तूने आशु के लिए पिता के विकल्प रूप में ही नहीं स्वीकारा क्या? हमेशा यही तुलना करती रही, अगर रोहित होता तो आशु को यूं प्यार करता, यूं दुलराता। तूने मनीष को विकल्प समझा, पर याद रख स्वामी, कोई किसी का विकल्प नहीं होता। आशु को गोद में उठा माँ अंदर चली गई थी।
आज आशु सौम्या से कितनी दूर अपनी स्नेही दादी के पास बैठी अपने पापा के बचपन की कहानियाँ सुन रही होगी। सौम्या को लगता उसने आशु को माता पिता दोनों के प्यार से वंचित कर दिया था। छोटे से मुख को कोहनी पे टिकाए आशु दूर क्षितिज में जब देखती तो सौम्या को लगता आशु अपने पापा को खोज रही है। क्या देख रही है आशु? पापा उस बादल के पीछे छिपे हैं ना मम्मी, जब बादल हटेंगे तो पापा सामने आ जाएंगे। माँ ने आशु को सत्य से परिचित कराना ही ठीक समझा था। सौम्या के विरोध पर शांत सदे स्वर में माँ ने कहा था, बड़ी होकर जब ये सत्य जानेगी तो शायद स्वीकार कर पाना कठिन होगा सौम्या, इसे विकल्प स्वीकार करने का साहस मिलना ही चाहिए। गोवा जाने की बात सुन आशु पुलक उठी थी। मैं भी गोवा चलूँगी मम्मी, पर तुम्हारी छुट्टियां नहीं हैं, पढ़ाई मिस करोगी तो रिजल्ट अच्छा नहीं आएगा। मनीष ने सौम्या की जगह उत्तर दिया था। मैं तुम्हारे लिए ढेर सी सीपियाँ लाऊंगा दीदी, इतनी इतनी बड़ी लाऊंगा, नन्हे राहुल ने दीदी को सांत्वना दी थी। चलते समय आशु की आंखों से ढुलकी सीपियाँ सौम्या अपने आंचल में समेट लाई थी। मनीष का एक सेमिनार गोवा में आयोजित किया गया था। सौम्या और राहुल भी मनीष के साथ गोवा जा रहे थे, पर आशु, मम्मी देखो बाहर कितना तूफान आ रहा है, कहीं लहरें हमारे शिप को उलट ना दें। सौम्या की आंखों में आंसू देख राहुल डर गया था। मम्मी डरो नहीं, शिप को कुछ नहीं होगा। सौम्या ने कितना चाहा था गोवा शिप से न जाए, पर मनीष से ये कह सकने का साहस वो न सह सकी थी। एक बार उसकी अनमस्कता पर मनीष ने कहा था, जो चला गया उसके नाम को लेकर जी रही हो, जो जीवित है उसका शायद अस्तित्व ना के बराबर है ना। उस बात को सुनने के बाद भला जीवन में फिर सौम्या वही सत्य दोहरा सकती थी। तूफान के आसार बढ़ते जा रहे थे। केबिन का द्वार खोलते मनीष अंदर आ गए थे। लगता है इस बार मानसून जल्दी आ रहे हैं, कहीं मौसम खराब हो गया तो गोवा जाना बेकार हो जाएगा। मनीष के मुख पर आए खींच के भाव देख सौम्या सोचने लगी, क्या मनीष उस तूफान को बिल्कुल भूल गए जो सौम्या झेल चुकी थी? लेकिन वो स्वयं भी उस तूफान को क्यों दोहरा रही है? चलते समय आशीर्वाद देती माँ ने यही तो कहा था। यह दोहरा जीवन कब तक जिएगी सौम्या? रोहित तेरा अतीत था जो बीत गया, मनीष तेरा आज है और वही सत्य है। मनीष किसी का विकल्प नहीं बेटी। बाहर क्षितिज से उठती घनी मेघमालाओं से आशु का उदास चेहरा झांकता लग रहा था। नन्हे नन्हे उमड़ते मेघ मानो बाहें फैलाए आशु सौम्या की ओर दौड़ी आ रही थी। टप टप पलकों से गिरते हर सिंगारों से रोहित को अर्घ्य देती सौम्या केबिन में आ गई थी। कानों को कसकर बंद करने पर भी लहरों का कोलाहल नहीं, रोहित का अट्टहास सुनाई दे रहा था। मुझे शक्ति दे भगवान, मैं आज जी सकूं। दृढ़ता से आंसू पोंछ सौम्या ने मुंह उठाकर बाहर देखा। तूफान से जूझता शिप आगे बढ़ता जा रहा था। अभी आप सुन रहे थे डॉक्टर पुष्पा सक्सेना जी की लिखी हुई कहानी विकल्प नहीं कोई। आशा है कहानी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। कल फिर मिलेंगे। आपका समय शुभ हो।